जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। इस समय पठान जो कि आने वाले दिनों में रिलीज़ होने वाली है, shahrukh khan की मूवी, इस मूवी को लेकर काफ़ी ज़्यादा बातें चल रही हैं क्योंकि जिस तरह का पूरा माहौल सेट हुआ है इस मूवी को लेकर, वो इस मूवी को लेकर एक नेगेटिविटी को बताता है, दर्शाता है कि भाई क्या कुछ चीज़ें चल रही हैं। लेकिन बेशरम रंग गाना रिलीज़ हो चुका है, डेढ़ सौ मिलियन के करीब इसको व्यूज़ मिल चुके हैं। उसके बावजूद भी इस मूवी का रिश्ता विवादों से जो है जुड़ चुका है। सेंसर बोर्ड ने कैंची चलाने का ऑर्डर दे ही दिया है, प्रमाण पत्र देने से मना कर दिया और कहा है कि आप इसकी रिवाइज्ड कॉपी, मतलब जो भी कुछ चेंजेस आपको सुझाव दिए गए हैं चेंजेस करने के, उन सभी सुझावों के ऊपर काम करके आप हमें दोबारा रिवाइज्ड कॉपी दिखाइए, उसके बाद हम आपको प्रमाण पत्र देंगे। मतलब कि यूए सर्टिफिकेट है, ये सर्टिफिकेट है, जो भी कुछ है उसके बाद देंगे। अब ऑब्वियस सी बात है, कोशिश यही करेंगे shahrukh khan की इस मूवी को हर एक वर्ग देख पाए, वरना उसका भी नुकसान होता है। इन सभी चीज़ों के बीच में KRK जो कि अक्सर विवादों में बने रहते हैं, उन्होंने खुद ही इस बारे में बताया कि भैया न्यूज़ में ऐसी बातें आ रही हैं कि शायद shahrukh khan मेरे ऊपर केस करने वाले हैं। अब ये तो वही जानते हैं कि ये बात उन्होंने कौन सी न्यूज़ में देखी है, लेकिन उन्होंने जो बात कही अगर उसमें हम थोड़ी बहुत भी सच्चाई मान लें तो वैसे भी अतीत में हम देख चुके हैं कि सलमान Khan ने भी KRK के ऊपर केस किया था। मीका सिंह वाला मामला हम सभी जानते ही हैं, तो जान लेते हैं अभी इस वाले मामले में भी क्या कुछ बातें हुई हैं। खुद को फिल्म critic कहने वाले कमाल राशिद Khan उर्फ KRK बॉलीवुड कलाकारों पर अपना गुस्सा निकालते ही रहते हैं। वो अक्सर सलमान Khan, shahrukh khan, आमिर Khan से लेकर करण जौहर के बारे में कुछ ना कुछ बोलते रहते हैं, जिस पर कभी-कभी इन स्टार्स को इतना गुस्सा आ जाता है कि वो खुद पर कंट्रोल नहीं कर पाते। ऐसे में KRK कई बार बुरी तरह फंस भी चुके हैं। इस बार भी कुछ ऐसा ही होता नजर आ रहा है। दरअसल इस बार KRK पठान के गाने बेशरम रंग को लेकर दीपिका पर टिप्पणी कर बुरे फंसते दिखाई दे रहे हैं। जहां भाईजान पहले ही KRK पर लीगल एक्शन ले चुके हैं, तो वहीं बादशाह shahrukh khan भी कुछ ऐसा ही करने जा रहे हैं। दरअसल KRK के दीपिका पर comment करने के बाद shahrukh khan ने ऐसा करने का फैसला लिया है। इससे ज़्यादा चौंकाने वाली बात ये है कि इसका खुलासा खुद KRK ने ही अपने ट्वीट के द्वारा किया है। दरअसल बेशरम रंग गाने के रिलीज होने के बाद से ही इस गाने को लेकर पूरे देश में काफ़ी लोग इसका माहौल उड़ा रहे हैं। इस विरोध की आग में KRK को भी अपना हाथ सेकना भारी पड़ता दिख रहा है। दरअसल कमाल आर Khan ने अपने लेटेस्ट ट्वीट में दावा किया कि बॉलीवुड के किंग Khan उनके खिलाफ जल्दी ही लीगल एक्शन लेने वाले हैं। फिल्म critic ने लिखा कि खबरों के मुताबिक shahrukh khan मेरे खिलाफ लीगल एक्शन लेने जा रहे हैं क्योंकि मैंने बेशरम रंग में ज़्यादा अंग प्रदर्शन होने का सच बोला था। आप यहाँ मेरे गाने का Review देख सकते हैं और बता सकते हैं कि अगर मैंने कुछ भी गलत बोला हो तो। अब इस ट्वीट को पढ़कर तो एक बार को ऐसा लगता है कि भाई साहब ने शायद अपनी रीच बढ़ाने के लिए ये काम किया है। दरअसल इस जानकारी के साथ लोगों को गाने का Review दिखाकर उनसे गलत सही पूछने वाले KRK यही नहीं रुके। कमाल आर Khan ने दूसरा ट्वीट भी किया जिसमें उन्होंने shahrukh khan का नाम लेते हुए पठान के फ्लॉप होने या ना होने की बात कही। KRK ने लिखा कि अगर shahrukh khan को लगता है कि उनकी फिल्म पठान फ्लॉप हो जाएगी सिर्फ मेरे Review की वजह से, तो बता दूं कि वो गलत है। उनकी फिल्म इन तीन कारणों की वजह से फ्लॉप होगी। पहला तो गलत नाम के कारण, दूसरा एक जैसी स्टोरी और एक्शन की वजह से, और तीसरा पब्लिक के द्वारा बॉयकॉट करना। अगर वो मुझसे इस फिल्म का Review करने से मना करेंगे तो मैं नहीं करूंगा।
अब इन ट्वीट्स में कितनी सच्चाई है ये तो खुद कमाल are Khan ही जानते हैं या फिर आने वाला समय बताएगा, लेकिन ये पहली बार नहीं है जब KRK किसी कानूनी पचड़े में फंसे हो। KRK पर किंग Khan से पहले सलमान Khan और मनोज वाजपेयी जैसे इंडस्ट्री के दिग्गज अभिनेता भी मानहानि का केस दर्ज कर चुके हैं। और यदि आप लोगों को याद ना हो तो मैं आपको बता दूं कि ब्रह्मास्त्र मूवी रिलीज होने के ठीक ठीक पहले कमाल are Khan को भारत में गिरफ्तार कर लिया गया था उनके कुछ एक पुराने ट्वीट्स को लेकर। हालांकि अधिकतर लोगों का ये मानना था कि उनको सिर्फ इसलिए गिरफ्तार किया गया जिससे कि वो ब्रह्मास्त्र के बारे में कुछ भी उल्टा सीधा ना बोल पाए। उनको कुछ एक आठ या दस दिनों के लिए उस समय जेल में रहना पड़ा था, कुछ एक आध दो मामलों में उनको बार बार फंसाया गया था और उसके बाद उन्होंने सबके सामने आकर बोला था कि भैया किसी बॉलीवुड वाले का मेरे इस पूरे पूरे मामले में कोई हाथ नहीं है, किसी की कोई गलती नहीं है। अब इस ट्वीट के बारे में भी KRK ही जानते हैं कि इसमें कितनी सच्चाई है और कितना झूठ है। आप लोगों को क्या लगता है इस बारे में comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।